नमस्कार, India News Uttar Pradesh Uttarakhand देख रहे हैं आप और साथ मैं हूं आपकी कीर्ति कंसल। चलिए शुरुआत करते हैं फटाफट खबरों की। विधानसभा के मानसून सत्र की कार्यवाही अनिश्चित काल के लिए स्थगित। तीसरे दिन की कार्यवाही में विपक्ष ने सत्र शुरू होते ही किया जोरदार हंगामा जारी। 2 दिन के लिए बढ़ाया गया मानसून सत्र, 24 अगस्त तक बढ़ाया गया मानसून सत्र। यूपी विधानसभा की कार्यवाही शुरू होते ही विपक्ष ने सदन में किया हंगामा। सपा और कांग्रेस ने सदन में पोस्टर लेकर नारेबाजी की। यूपी विधानसभा में सीएम योगी ने विपक्ष पर हमला बोलते हुए कहा कि कुछ लोग जहर घोलने का काम कर रहे हैं और विपक्ष लोगों को भटका रही है। सीएम योगी ने विधानसभा में कहा कि लंबे समय से चला आ रहा अयोध्या राम जन्मभूमि का विवाद 492 साल बाद खत्म हुआ, साथ ही भव्य राम मंदिर निर्माण का रास्ता भी साफ हो गया। सीएम ने विपक्ष पर हमलावर होते हुए कहा कि राम और परशुराम में कोई भेद नहीं है, लेकिन कुछ लोगों की बुद्धि में भेद है। अब रोम के लोग भी राम का नाम ले रहे हैं। दिल्ली के धौलाकुआं में रिंग रोड के पास एनकाउंटर। दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने आईएसआई के आतंकी को किया गिरफ्तार। बताया जा रहा है कि आतंकी के निशाने पर एक महत्वपूर्ण शख्सियत थी। पकड़े गए आतंकी का नाम अबू यूसुफ बताया जा रहा है। उसके पास से 2 आईडी और हथियार बरामद किए गए हैं। दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने कल देर रात अपना ऑपरेशन शुरू किया था। आतंकी अबू यूसुफ के पास से भारी मात्रा में हथियार बरामद। दिल्ली पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार आईएसआईएस आतंकी अबू यूसुफ उत्तर प्रदेश के बलरामपुर का रहने वाला है। एक टीम बलरामपुर में रेड कर रही है। अबू यूसुफ के साथ एक और आतंकी था जो फरार हो गया है, उसकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। दिल्ली पुलिस का कहना है कि आईएसआईएस के आतंकी दिल्ली में बड़ा आतंकी हमला करने का प्लान बना रहे थे। लोन वुल्फ अटैक का प्लान था। कई जगह की आतंकी ने रेकी की थी। बड़े आतंकी हमले के फिराक में थे आतंकी। पुलिस के मुताबिक दिल्ली में कुछ लोग अबू यूसुफ को संसाधन मुहैया करा रहे थे, उनकी धरपकड़ के लिए छापेमारी की जा रही है। कुछ लोग अबू यूसुफ को संसाधन मुहैया करा रहे थे। पूर्व वित्त सचिव राजीव कुमार अगला चुनाव आयुक्त नियुक्त और 1 सितंबर से अपना पदभार संभालेंगे राजीव कुमार। 1984 बैच के झारखंड काडर के आईएएस अधिकारी है राजीव कुमार।
राजीव कुमार अब अशोक लवासा की जगह लेंगे। लवासा ने हाल ही में चुनाव आयुक्त के पद से इस्तीफा दिया था और लवासा 31 अगस्त तक अपने पद पर बने रहेंगे। योगी सरकार के खिलाफ कांग्रेस का हल्ला बोल, चौधरी चरण सिंह के प्रतिमा के सामने दिया धरना। कानून व्यवस्था को लेकर सरकार ने साधा निशाना, दोनों सदनों के विधायकों ने धरने में की शिरकत। यूपी के कई जिलों में यूरिया की कालाबाजारी, किसानों को नहीं मिल रही खाद। प्रियंका गांधी ने योगी सरकार पर बोला हमला, कहा यूपी में यूरिया घोटाला। इंडिया न्यूज की खबर का बड़ा असर, खाद की कालाबाजारी के खिलाफ सरकार सख्त, मामले में सीएम योगी ने लिया संज्ञान। सीएम योगी ने सभी जिलाधिकारियों को दिए निर्देश, कहा किसानों को यूरिया हर हाल में तय रेट पर उपलब्ध हो। सभी डीएम को नियमित मॉनिटरिंग करने के भी निर्देश दिए। यूपी में यूरिया किल्लत पर मायावती का हमला, कहा प्रदेश में यूरिया खाद की किल्लत से किसान को हो रही है परेशानी, सरकार यूरिया की कमी को करे तुरंत दूर। मेरठ में नकली किताबों के अवैध कारोबार का मामला, गजरौला में भी देर रात पुलिस ने मारा छापा। गजरौला से करोड़ों की किताबें हुई बरामद, कई और जगह भी हो सकते हैं गोदाम। बीजेपी नेता की प्रिंटिंग प्रेस पर पुलिस ने मारा था छापा, भारी मात्रा में एनसीईआरटी की नकली किताबें बरामद। 7वीं से लेकर 12वीं तक की है नकली किताबें, 364 तरह की नकली किताबों का है जखीरा। नकली किताब मामले में अखिलेश यादव का हमला, शिक्षा नीति में बदलाव करने वाली है बीजेपी, पहले अपने उन नेताओं को नैतिक शिक्षा के पाठ पढ़ाए जो करोड़ों रुपयों की नकली किताबों के गौरख धंधे में संलिप्त हैं। नकली ईमानदारी का चोगा उड़े लोगों का सच अब सामने आ गया। सुल्तानपुर के लंभुआ विधानसभा के बीजेपी विधायक देवमणि द्विवेदी एक बार फिर चर्चा में आ गए हैं। इस बार उनके लेटर पैड पर क्षत्रिय समाज के जनप्रतिनिधियों पर दर्ज मुकदमे और उनकी वर्तमान स्थिति को जानने के लिए अपर सचिव गृह को पत्र लिखा। बीजेपी विधायक ने इस बात का खंडन किया है कि यह पत्र उन्होंने नहीं लिखा है, कोई व्यक्ति उनकी छवि को धूमिल करना चाहता है और उनके लेटर पैड का बेवजह इस्तेमाल कर रहा है। उन्नाव में गंगा में खनन कर बालू भंडारण के मामले में खनन माफिया पर 2 करोड़ का जुर्माना। बालू माफिया ने कर लिया बड़ी तादाद में अवैध भंडारण। डीएम की जांच में बड़े पैमाने पर पाया गया बालू का अवैध भंडारण। परमिशन से अधिक किया गया अवैध खनन और अवैध बालू भंडारण। अवैध खनन और भंडारण पर लगाया गया 2 करोड़ 50 लाख का जुर्माना। 15 दिनों में जुर्माना भरने का दिया गया समय।
लखनऊ में ट्रिपल हत्याकांड मामले में बड़ा खुलासा, बुजुर्ग दंपति और चौकीदार के सिर पर किए गए कई वार। बुजुर्ग दंपति की हत्या से एक दिन पहले हुई थी चौकीदार की हत्या। महिला के सर पर चोट के 12 से अधिक निशान मिले। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक दोनों घटनाएं अलग अलग दिन की। चौकीदार के सिर पर भी चोट के 3 निशान मिले। हत्या को अवैध संबंध से जोड़ते हुए कर रही है पुलिस पूछताछ। बुजुर्ग दंपत्ति की हत्या को संपत्ति विवाद से जोड़ा, बेटे और बहू को हिरासत में लेकर पुलिस कर रही है पूछताछ। बस्ती में हत्या का एक और सनसनीखेज मामला आया सामने, जहां एक कलयुगी पिता ही अपनी पत्नी और कोख में पल रही बच्ची का कातिल बन गया। कातिल पिता को जब पता चला कि पत्नी की कोख में बेटी पल रही है तो 5 महीने की बच्ची सहित पत्नी को मौत के घाट उतार करके फरार हो गया। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने केस दर्ज कर मामले की जांच में जुट गई है। बस्ती में जमीनी विवाद को लेकर के एक महिला की धारदार हथियार से हमला कर दिया गया। हमले में महिला गंभीर रूप से घायल हो गई। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने महिला को अस्पताल में भर्ती करवाया, जहां इलाज के दौरान महिला की मौत हो गई। पुलिस ने केस दर्ज कर मामले की जांच में जुट चुकी है। पुलिस ने कुछ लोगों को हिरासत में लेकर के पूछताछ की है। वाराणसी के कपसेठी थाना इलाके में संदिग्ध परिस्थितियों में गोली लगने से एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने घायल युवक को बीएचयू में भर्ती कराया, जहां इलाज के दौरान युवक की मौत हो गई। पड़ोसियों का कहना है कि युवक को जुए की लत थी, जुए में काफी पैसा हार गया था, इसलिए आर्थिक तंगी के कारण उसने खुद को गोली मार ली। वहीं तनाव को देखते हुए ट्रॉमा सेंटर में कई थानों की फोर्स के साथ भारी संख्या में पुलिस बल तैनात कर दिया गया है। पहाड़ों पर हो रही लगातार बारिश के चलते कालागढ़ डैम से पानी छोड़ा जा रहा है। शुक्रवार को 33,000 क्यूसेक पानी छोड़े जाने से मुरादाबाद की रामगंगा में बाढ़ की स्थिति ला दी गई है। कई गांव में बाढ़ का पानी घुस गया है। संपर्क मार्गों पर बाढ़ का पानी आ गया है, जिससे लगभग एक दर्जन से ज्यादा गांव प्रभावित है। पहाड़ों और मैदानी इलाकों में कई दिन से लगातार हो रही बारिश से कालागढ़ डैम में पानी क्षमता से अधिक न हो जाए, लिहाजा डैम से पानी छोड़ा जा रहा है। गोंडा के कोतवाली इलाके में मवेशियों के लिए चारा लाने गई दो लड़कियों की डूब करके हुई मौत। मौके पर पहुंची यूपी 112 की पीआरबी की टीम ने दोनों लड़कियों के शव को निकाला बाहर। बस्ती में 2 दिन पहले पकड़े गए अवैध शराब फैक्ट्री को चलाने वाले गैंग का नेटवर्क पूरे जिले में पांव पसार चुका था, जिसे तोड़ने के लिए पुलिस ने अब कमर कस ली है।
स्वाट और कोतवाली पुलिस ने नकली शराब को असली बताकर के बेचने वाले 4 सेल्समैन को गिरफ्तार कर लिया। इन दुकानों से 34,000 से अधिक बंटी बबली ब्रांड की देशी शराब बरामद की गई है। आरोपितों ने बताया कि कई महीनों से नकली देसी शराब 20 से 25 रुपए पर खरीद करके सरकारी रेट पर बेचते थे। असली शराब की पेटी में नकली शराब मिक्स कर देते थे। नकली शराब बेचने से मोटा मुनाफा मिलता था। वाराणसी के लंका थाना इलाके में दो पक्षों में चली गोलियां। गोली लगने से दो शख्स हुए घायल। घायलों को ट्रॉमा सेंटर में किया गया भर्ती। इलाज के दौरान एक शख्स की मौत। मामले में जुटी पुलिस। लखनऊ के मड़ियाव थाना इलाके में 16 साल की छात्रा ने की खुदकुशी। फांसी लगाकर छात्रा ने की आत्महत्या। पिछले 5 साल से छात्रा का चल रहा था इलाज। सीतापुर में अश्लील हरकत करने वाला शिक्षक निलंबित। बीएसए ने दोषी पाए जाने पर किया निलंबित। जांच में दोषी मिला आरोपी शिक्षक और महिला टीचर को भेजता था अश्लील मैसेज। बस्ती में सीएचसी और पीएचसी प्रभारियों ने किया इस्तीफा। ग्रामीण अस्पतालों के एमओआईसी ने डिप्टी सीएमओ को सौंपा पत्र। एमओआईसी ने डिप्टी सीएमओ को सौंपा 11 सूत्रीय मांग का पत्र। गांव में सैंपलिंग के दौरान नहीं होती सुरक्षा व्यवस्था। इस्तीफा सौंपने वाले सभी चिकित्सा प्रभारी करते रहेंगे काम। अमरोहा देहात इलाके में पुलिस और बदमाशों में मुठभेड़। पुलिस ने 2 बदमाशों को किया गिरफ्तार। मुठभेड़ में एक सिपाही को भी लगी गोली। बदमाशों ने किया था झोला चाप डॉक्टर का अपहरण। बदायूं के वजीरगंज थाना इलाके में रोडवेज बस में अचानक लगी आग। ड्राइवर और कंडक्टर ने कूदकर बचाई अपनी जान। सीतापुर के कोविड अस्पताल में अव्यवस्था का वीडियो वायरल। कोरोना मरीजों को नहीं मिल पा रहा है खाना। किसी को दाल रोटी तो किसी को मिल रही है सिर्फ सब्जी। सीतापुर के कोविड अस्पताल में 10-10 दिन बाद भी मरीजों को जांच रिपोर्ट का इंतजार। मरीजों ने स्वास्थ्य विभाग की खामियों का खोला राज। खैराबाद स्थित एमजे पैलेस L1 hospital का पूरा मामला। दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे के काम को गाजियाबाद और महरौली के किसानों ने रुकवा दिया। महरौली गांव के कुछ किसानों का आरोप है कि उनकी जमीन पर एक्सप्रेसवे बनाने का काम शुरू किया गया है। जेसीबी मशीन के आगे किसान परिवारों की महिलाएं खड़ी हो गई, जिसके बाद विवाद बढ़ गया। मौके पर प्रशासन और पुलिस की टीम पहुंची और किसानों को समझाने की कोशिश की।
स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के तहत आयोजित वर्चुअल स्वच्छ महोत्सव में फिरोजाबाद के नगर निगम को फास्टेस्ट मूवर सिटी अवार्ड से नवाजा गया था, लेकिन अगर बात जमीनी हकीकत की की जाए तो फिरोजाबाद के नगर निगम में घोर लापरवाही है। नगर निगम को भले फास्टेस्ट मूवर सिटी का अवार्ड मिल गया हो, लेकिन आज देर रात की घटना ने इस अवार्ड पर कहीं ना कहीं प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया है। लोगों ने आनन फानन में पुलिस को सूचना दी, पुलिस पहुंची और लोगों की मदद से शख्स को मेन हॉल से बाहर निकाला गया, लेकिन तब तक उसकी मौत हो चुकी थी। मास्क नहीं लगाने पर पिटाई के मामले में डीएम ने लिया संज्ञान। पीड़ित की तहरीर पर एसडीएम के खिलाफ केस दर्ज। एसडीएम पर कार्रवाई करते हुए जिला मुख्यालय किया गया संबद्ध। जालौन में स्वास्थ्य विभाग की बड़ी लापरवाही, एम्बुलेंस सेवा नहीं मिलने से एक व्यक्ति की मौत। परिजन घंटों लगातार कर रहे थे एम्बुलेंस सेवा को फोन, कुएं में कूद गया था नशे में धुत मृतक। चंदौली के चकिया कोतवाली इलाके में पुलिस और बदमाश के बीच मुठभेड़ देखने को मिली, जिसमें 25,000 का इनामी बदमाश घायल हो गया। पकड़े गए बदमाश पर एक दर्जन से ज्यादा केस दर्ज। आगरा के निबोहरा थाना इलाके में जान जोखिम में डाल करके सफर कर रहे हैं लोग और राजस्थान सीमा से यूपी की सीमा प्रवेश कर रहे हैं यात्री। नोएडा में कंपनी के फ्रेंचाइजी के नाम पर लोगों से ठगी करने वाला गिरोह गिरफ्तार। 50 से भी ज्यादा लोगों से की गई करोड़ों की ठगी। ठगी गिरोह के 4 सदस्य गिरफ्तार, एक फरार। बलिया जनपद के सदर कोतवाली के बिचवाला घाट में विश्व हिंदू परिषद के सदस्यों ने जिलाध्यक्ष के नेतृत्व में पशु तस्करों की 3 गाड़ियों को पकड़ा। इस दौरान पशु तस्कर मारपीट पर उतारू हो गए। प्रयागराज के सोरा ब्लॉक के होलगढ़ के एक गांव के लेखपाल का वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वो सरकारी भूमि नापने का पैसा लेता हुआ दिखाई दे रहा है। गोंडा में वोडाफोन स्टोर के पड़ोस में रेस्टोरेंट और साड़ी की दुकान में लगी भीषण आग। आग से धू धू कर जला रेस्टोरेंट, लाखों का सामान हुआ जलकर के खाक। कानपुर में जर्जर मकान की छत गिरने से बुजुर्ग घायल। जर्जर मकान के नीचे बनी है मोबाइल और सरकारी भांग की दुकान। 2 दिन पहले बगल के मकान की भी गिरी थी छत। लखनऊ में पेट्रोल पंप की तरह वजन नापने वाले मशीन में भी चिप से घटतौली का खेल उजागर। एसटीएफ ने लखनऊ और बाराबंकी की छापेमारी। मथुरा में कंटेनर ट्रक ने दूध के खड़े टैंकर में मारी टक्कर, मौके पर हुई एक की मौत। कंटेनर ट्रक बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया। सूचना पाकर स्थानीय पुलिस मौके पर पहुंची। फिरोजाबाद में विद्युत विभाग की बड़ी लापरवाही आई सामने। मजदूर की मौत के बाद गुस्साए मजदूरों ने जमकर किया हंगामा। विद्युत विभाग में हंगामे के बाद अधिकारी ऑफिस बंद कर गाड़ियां लेकर के भागते हुए आए नजर। हरदोई के सांडी थाना इलाके में बीती रात अपने घर से खेतों पर आवारा जानवरों से फसल की रखवाली करने गए किसान कुल्हाड़ी से गला काटकर हत्या कर दी गई। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर के पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है।
ललितपुर में मोबाइल रिपेयरिंग करते समय धमाका। रिपेयरिंग के समय मोबाइल की बैटरी फटी। मोबाइल की बैटरी फटने से युवक गंभीर रूप से झुलसा। सुल्तानपुर में जिला अस्पताल में जौनपुर के रहने वाले दंपति के पोते की मौत के बाद एम्बुलेंस नहीं मिले। एम्बुलेंस के लिए दंपति दौड़ते रहे, लेकिन स्वास्थ्यकर्मी पर कोई असर नहीं हुआ। पैसे नहीं होने की वजह से परिजन गुहार लगाते रहे, लेकिन किसी का भी दिल नहीं पसीजा। थक हार कर दंपति पैदल ही अपनी पत्नी और पोते को लेकर के बस अड्डे पहुंचा। दिल्ली में पकड़ा गया है आईएसआईएस आतंकी। आतंकी यूसुफ का तार बलरामपुर से जुड़े होने की सूचना। कोतवाली उतरौला के बढ़ाया गांव पर भारी पुलिस बल तैनात। कानपुर में शराब पीते पुलिसकर्मियों का वीडियो वायरल। जाटपुर चौकी इंचार्ज ने सिपाहियों संग पी शराब। जाटपुर चौकी के प्रभारी है जेपी परिहार। आगरा में गौशाला में हो रही है गायों की मौत। दलदल में फंसने की वजह से गायों की मौत। जिले की सबसे बड़ी गौशाला में गायों की मौत। हमीरपुर में किसानों को यूरिया खाद नहीं मिलने की वजह से कांग्रेस पदाधिकारियों ने प्रदर्शन किया। राज्यपाल को संबोधित ज्ञापन एसडीएम को सौंपा। गाजियाबाद में लोनी पुलिस ने टॉप 10 बदमाशों में से एक सुरेंद्र उर्फ चिड़िया को गिरफ्तार कर लिया। बदमाश पर दर्जनों लूट, हत्या और डकैती के मुकदमे दर्ज थे। लखनऊ के थाना मोहनलालगंज के बल सिंह खेड़ा में दो ट्रक आमने सामने भिड़े। हादसे में ड्राइवर की मौके पर मौत। ट्रक में फंसे शव को मशक्कत के बाद निकाला गया। पर्यटन सचिव दिलीप जावलकर ने पौड़ी में 13 डिस्ट्रिक्ट 13 डेस्टिनेशन के तहत चल रही योजनाओं का निरीक्षण किया। उन्होंने गुमखाल के समीप कीर्ति खल से भैरवी घाट का भी निरीक्षण किया। सतपुली 13 डिस्ट्रिक्ट 13 डेस्टिनेशन के अंतर्गत विभिन्न योजनाओं पर संबंधित अधिकारियों से कार्य प्रगति की जानकारी ली। पर्यटन सचिव ने कहा कि इस क्षेत्र में एडवेंचर टूरिज्म की अपार संभावनाएं हैं। नयार नदी में फिशिंग और एंगलिंग का अच्छा स्कोप है। उन्होंने कहा कि पिछले दिनों में पैराग्लाइडिंग और पैरासीलिंग के जो प्रयास किए गए थे उसके भी अच्छे परिणाम सामने आए हैं। हरिद्वार में पिछले 4 दिनों से लगातार बारिश से मौसम हुआ सुहावना। लोगों को गर्मी से मिली राहत। उफनाई गंगा का जलस्तर हुआ सामान्य। ऋषिकेश में कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ी। मुनि की रेती में 17 मरीज पाए गए। ऋषिकेश एम्स में 15 मरीजों की पुष्टि। ऋषिकेश नगर निगम के 2 कर्मचारी कोरोना पॉजिटिव।
आ गया गणेश चतुर्थी का त्योहार, अगले 10 दिनों तक होगी गणपति की पूजा। कोरोना को देखते हुए कई जगहों पर इस बार ऑनलाइन आरती पूजन की व्यवस्था की गई। सुबह से ही मंदिरों में गणपति गजानन की पूजा हो रही है। इस बार मंदिरों में सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखा जा रहा है। हर बार की तरह मुंबई में भी इस बार गणेश महोत्सव की धूम है, लेकिन कोरोना काल के चलते मंदिरों में वैसी रौनक नहीं है जैसी हर साल होती थी। नागपुर में भी गणेश चतुर्थी की धूम है। मंदिरों में सुबह से ही पूजा पाठ और आरती हो रही है। बड़ी संख्या में लोग मंदिर पहुंच रहे हैं। दिल्ली में फिर बढ़े पेट्रोल डीजल के दाम। पेट्रोलों के दाम में आज 16 पैसे की बढ़ोतरी। 1 लीटर पेट्रोल के दाम हुए 81 रुपये 41 पैसे प्रति लीटर। डीजल के दामों में भी कोई अभी बदलाव नहीं। वाराणसी में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 101 नए केस। कोरोना मरीजों की संख्या हुई 6456। कोरोना से अब तक 119 लोगों की हुई मौत। 213 देशों में फैल चुके खतरनाक वायरस कोविड-19 का प्रकोप थमने का नाम नहीं ले रहा है। दुनिया में पिछले 24 घंटे में 2,47,000 नए मामले आए सामने और 5,785 लोगों की गई जान। दुनिया भर में 2 करोड़ 30 लाख लोग इसकी चपेट में आ चुके हैं और इनमें से 8 लाख से ज्यादा लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। फिल्म सड़क 2 का दूसरा गाना इश्क कमाल रिलीज हो गया है। फिल्म में संजय दत्त, पूजा भट्ट, आलिया भट्ट और आदित्य रॉय कपूर लीड रोल में हैं। यशराज फिल्म्स की अपकमिंग कॉमेडी फिल्म में एक्टर विकी कौशल, मानुषी छिल्लर संग रोमांस करते हुए नजर आएंगे। ओटीटी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर फिल्म क्लास ऑफ 83 रिलीज हो गई है। फिल्म में बॉबी देओल पुलिस अफसर के किरदार में नजर आए। अक्षय कुमार अब जल्द ही into the wild with Bear Grylls में बेयर ग्रिल्स के साथ खतरों के खिलाड़ी बनते हुए नजर आएंगे। गैंगस्टर विकास दुबे के जीवन पर आधारित फिल्म प्रकाश दुबे कानपुर वाला का ट्रेलर रिलीज हो गया है, जिसे गोल्डन बर्ड पिक्चर्स द्वारा निर्मित किया गया है।
जंगल खोल दिए हैं। है कोई लड़ने वाला हमसे?
मलाइका अरोड़ा और सोनू सूद की जोड़ी ने एक बार फिर से मुन्नी बदनाम हुई सॉन्ग पर एक साथ डांस कर रही है। इंडिया बेस्ट डांसर शो के मंच पर मलाइका और सोनू सूद ने एक साथ मुन्नी बदनाम सॉन्ग पर थिरकते हुए नजर आए।
रे झंडू बाम हुई रोटियां के टोटे हो जाएंगे तन्ने जे मेरे ते नजर तेरी दूर हटेगी।
सपना चौधरी का एक वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो में सपना चौधरी हरियाणवी गाने पर डांस करती नजर आ रही है और फैंस उन्हें देखने के लिए क्रेजी हो रहे हैं।
हाँ रोटियां के टोटे हो जाएंगे तन्ने
बॉलीवुड डिवा मलाइका अरोड़ा को अपने फैशन सेंस और गजब के आउटफिट्स के लिए जाना जाता है। मलाइका अरोड़ा ने सोशल मीडिया पर अपने कुछ फोटोज शेयर की हैं। मल्लिका शेरावत अपने डांस मूव्स की वजह से एक बार फिर से सुर्खियों में छाई हुई है। हाल ही में मल्लिका ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से एक वीडियो शेयर किया जिसमें वो जलेबी बाई गाने पर डांस करती हुई नजर आ रही हैं। फिल्म the Batman की शूटिंग सितंबर से शुरू होने वाली है। फिल्म में Robert Pattinson, Zoe Kravitz, Paul Dano और मैन लीड रोल में होंगे। फिलहाल फटाफट खबरों में इतना ही। मेरे साथ दीजिए इजाजत। नमस्कार।